और एक आगे आते ही मुझे एक बहुत ही भयानक सा एक्सीडेंट है, को भी आप जा सकते हो इस रोड से फ्लाईओवर के रूट पे बन के तैयार है ये flyover. Hey friends, welcome back to my channel. मैं हूं Dipti Ganraj और अभी फिलहाल मैं हूं नागपुर काटोल रोड पे। ये रोड आगे में कलमेश्वर को भी ज्वाइन करता है। रिसेंटली यहाँ पे न्यू पेट्रोल पंप जो है वो ओपन होने वाला है। यहाँ पे उसका कंस्ट्रक्शन वर्क जो है वो स्टार्ट हो गया है और ये आपको काटोल रोड पे देखने को मिलेगा। जैसे ही आप गोरेवाड़ा जू क्रॉस करके थोड़ा सा सामने आते हैं आपको कुछ इस तरीके का प्रीमाइसेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको फेमस सा हनुमान जी का मंदिर मिलेगा जो कि इस रूट का वन एंड ओनली बहुत ही पुराना मंदिर है। इसके पास से ही New Flyover का डेवलपमेंट जो है वो स्टार्ट होने वाला है और इस रूट पे आपको एक फ्लाईओवर देखने को मिलेगा। अब ये जो फ्लाईओवर डेवलप हो रहा है वो है नागपुर से काटोल या कलमेश्वर जाने वालों के लिए। You can reach Katol in just twenty minutes after four laning road. अड़तालीस किलोमीटर का रोड एक्सपांशन काम जो है वो चालू हो गया है नागपुर से लेके काटोल के बीच में। और after completion of this four laning project travellers will be able to reach Katol from Nagpur in just twenty minutes. और एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि विद इन टू ईयर्स ये पूरा जो प्रोजेक्ट है वो कंप्लीट हो जाएगा, जिसकी आपको कनेक्टिविटी नागपुर से कलमेश्वर, काटोल, वरुड, अमरावती इवन दो आगे भी आपको देखने को मिलेगी। सो, फिलहाल हमारे लेफ्ट साइड की बात करते हैं। यहाँ पे आप देख लो जो भी पानी के सोर्सेस थे, छोटे मोटे नाले एंड ऑल, उसको पूरा जो है वो पैक कर दिया गया है ताकि इसके ऊपर से फ्लाईओवर जो हमारा वो निकल सके। साथ ही में इस एरिया में जितने भी पेड़ थे वो सब काट दिए गए हैं। पोल्स जो थे स्पेशली आप गौर करो, यहाँ के पोल्स जो है वो पीछे ले लिए गए हैं। पूरा रोड जो है वो क्लियर कर दिया गया है और बहुत जल्द ये फ्लाईओवर का काम भी आपको तेज़ी से देखने मिलेगा। अड़तालीस किलोमीटर बहुत ही ह्यूज सा डिस्टेंस होता है, जो कि नागपुर से नियर फैक्ट्री से टी पॉइंट आपको जंक्शन मिलेगा, वो एंड होगा काटोल बाईपास पे। अगर आपने गौर किया होगा तो मेरे पीछे में आपको एक और फ्लाईओवर जो है वन मंदिर था, वहाँ पे आपको जो है वो टी पॉइंट देखने को मिलेगा इन फ्यूचर। कंटिन्यू करते करते मैं आ गई हूँ एक ऐसे सेक्शन में जहाँ पे आपको मेरे राइट साइड में प्रॉपरली फोर लेन रोड जो है वो डेवलप मिल जाएंगी। आज की डेट में दो हज़ार तेईस का फरवरी मंथ जो है वो ख़त्म होने की कगार पे है और यहाँ पे काटोल रोड का डेवलपमेंट जो है वो स्टार्ट हो चुका है बहुत ही रफ्तार से, जो कि स्पेशली डामरीकरण से की गई है। फिलहाल इस रोड से ट्रैवल करना अलाउ नहीं है क्योंकि ये रोड जो है वो थोड़ा थोड़ा ही कंप्लीट हो गया है। थोड़ा सा आगे आते ही मुझे एक बहुत ही भयानक सा एक्सीडेंट एक्चुअली हो चुका है। यहाँ पे ट्रक जो है वो गिरी हुई है, का पूरा माल जो है वो रोड पे फैला हुआ है। बहुत ही भयानक ये एक्सीडेंट हुआ होगा।
आप देख सकते हो राजमार्ग कलमेश्वर से जुड़ जाएंगे। काटोल के सामने ये जो है वो ख़त्म होने वाला है। इसकी स्टेजेस बनी हुई हैं, फर्स्ट स्टेज, सेकंड स्टेज, इस तरह से। कॉस्ट की बात करें सो one thousand three hundred fifty crore में ये प्रोजेक्ट जो है वो सैंक्शन हो चुका है। यहाँ पे ये फ्लाईओवर काटोल को भी कनेक्ट करेगा, इवन दो कलमेश्वर को भी आप जा सकते हो इस रोड से। और इसके ठीक आगे में आपको हमारा लेटेस्ट कंप्लीटेड फ्लाईओवर है वो देखने को मिल जाएगा। अब इस स्टेज पे आपको थोड़ा थोड़ा क्लियर हो रहा होगा कि मैं क्या बोलना चाह रही थी। यहाँ पे आपको New Flyover की स्टार्टिंग मिल जाएंगी जो कि पेंटिंग शेंटिंग होके एकदम तैयार हो चुका है। और कीजिए जो कलमेश्वर जा रहा है हमारा New Flyover एकदम कंप्लीट है और ये कभी भी स्टार्ट हो सकता है। हाँ फ्रेंड्स, कभी भी, क्योंकि इसकी पेंटिंग का काम चालू है और पेंटिंग उस स्टेज पे होती है जहाँ पे सब कुछ काम जो है वो बन के तैयार हो जाता है। एक नज़र यहाँ डालिए, यहाँ पे आपको फ्लाईओवर पे लाइट्स जो है वो भी देखने को मिल जाएंगे। जब भी ये फ्लाईओवर स्टार्ट होता है आपको चैनल पे अपडेट आ जाएंगी। सो चैनल को अगर आपने अभी तक ये सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी जाओ चैनल को सब्सक्राइब करो। नागपुर की अपकमिंग अपडेट्स आपको चैनल पे मिलते रहती है। एक नज़र डालिए इस पूरे फ्लाईओवर के रूट पे। ठीक आगे यहाँ से जो है वो ट्रेन पास हो रही है और अभी रेलवे रूट क्रॉस करके भी मैं आगे का आपको पूरा ये फ्लाईओवर कहाँ पे इसकी लैंडिंग है वो दिखा देती हूँ। My God, straight line में फ्लाईओवर नहीं है, एकदम आड़ा टेढ़ा ज़िगज़ैग वे में बना हुआ है। और यहाँ पे भी इसको पेंटिंग आपको देखने मिलेगी। अब बनके तैयार है ये flyover. I think within a two three months ये स्टार्ट भी हो जाएगा। देख लो, ये इसकी लैंडिंग यहाँ से स्टार्ट हो जाती है और ये है इसकी लैंडिंग पोर्शन जो कि आपको कलमेश्वर साइड पे निकलती हुई देखेंगी। नागपुर को कलमेश्वर से कनेक्ट करने के लिए बहुत ही अच्छा वे आपके सामने बनके तैयार है नागपुरियंस। एक काम कंप्लीट हुआ नहीं कि दूसरा काम एकदम तैयार रहता है हमारे सिटी में। यहाँ पे आप देख सकते हो कलमेश्वर सिटी में जो है न्यू एकदम लेटेस्ट सी सड़क आपको देखने मिलने वाली है जो कि है सीमेंट की।
लास्ट वीडियो अगर आपने नहीं देखी तो वो भी देख लो, मैं ऊपर आई बटन पे लिंक मेंशन कर दूंगी, जहां पे हमने ये पूरा होल रूट कवर किया था। गोरेवाड़ा जू से लेके Katol Bypass तक का एक ह्यूज सा डिस्टेंस कवर किया था। और आज के इस वीडियो में हमने जो New Flyover हमारा बन के तैयार हो गया उसका पूरा अपडेट लिया है। सो आपको ये वीडियो जो है वो अच्छा लगा हो। आजू बाजू के रोड जो है बहुत ही अच्छे डेवलप हो रहे हैं, ये देख के भी आपको खुशी हुई हो। गोरेवाड़ा जू के आगे में भी आप एक चौड़ी सी रोड जो है वो इन फ्यूचर देखने को मिलेंगी आपको, क्योंकि ये रोड जो है आगे कंटिन्यू करने वाली है सीधा हमारे गोरेवाड़ा होते हुए Nagpur सिटी को। So that's all about my today's video. I hope so friends आपको ये अपडेट अच्छी लगी हो। चैनल पे न्यू हो तो जल्दी जाओ चैनल को सब्सक्राइब करो। Nagpur की अपकमिंग अपडेट्स आपको इस चैनल पे मिलते रहती है। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दो।